नेपाल प्रीमियर लीग को ठुकरा के आईपीएल का वेट करने वाले डेविड वार्नर को आईपीएल के ऑक्शन में ना इग्नोर कर दिया गया। मतलब डेविड वार्नर जो है वो आईपीएल के ऑक्शन में अनसोल्ड रह गए। हाँ, वही आईपीएल ऑक्शन जो कल यहाँ पे चल रहा था, जहाँ पे बड़ी बड़ी फ्रेंचाइज जो है वो करोड़ों रुपए जो है वो लगा रही थी प्लेयर्स पे, वहां पे डेविड वार्नर को अनसोल्ड होना पड़ा। एक भी फ्रेंचाइज जो है उसने डेविड वार्नर पे पैसे नहीं लगाए। और जब नेपाल फैंस डेविड वार्नर से ये कह रहे थे कि भैया आप आके नेपाल प्रीमियर लीग में खेल लो, नेपाल प्रीमियर लीग खेल लो, तब डेविड वार्नर ने कहा कि नहीं, मैं जो हूँ आईपीएल खेलूंगा, और आईपीएल का वेट कर रहे थे। इसको लेकर उन्होंने इंस्टा पे स्टोरी भी डाला था कि यार मुझे वेट करने की जरूरत नहीं है, मैं किसी ना किसी फ्रेंचाइज में जो है वो चला जाऊंगा। लेकिन जब ऑक्शन का टाइम आया, जब डेविड वार्नर का नाम आया, तो एक भी फ्रेंचाइज जो है ना उन्होंने पैसे नहीं लगाए डेविड वार्नर पे, ये सोच के कि यार डेविड वार्नर पे पैसे लगाने से अच्छा है कि मैं किसी नए प्लेयर पे पैसे लगा लूं। मतलब उनका ये मानना है कि यार डेविड वार्नर जो है वो अब डेविड वार्नर नहीं रहे जो वो एक टाइम पे हुआ करते थे। ओवरऑल देखो गाइस, कहीं ना कहीं यहाँ पे डेविड वार्नर को एनपीएल खेलना चाहिए था, नेपाल प्रीमियर लीग, जो कि सबकी एक्सपेक्टेशन थी। ऐसा भी नहीं है कि नेपाल की फ्रेंचाइज जो है उन्होंने डेविड वार्नर से कांटेक्ट नहीं किया, डेविड वार्नर के मैनेजर से जो है कांटेक्ट हुआ होगा एंड कहीं ना कहीं अच्छे खासे ऑफर जो है दिए गए होंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि डेविड वार्नर को भाई कम भी पैसे दिए होंगे, अच्छे खासे मतलब मैं कह रहा हूँ ना चालीस पचास लाख के आसपास दिए गए होंगे। लेकिन डेविड वार्नर को जो है करोड़ों रुपए चाहिए थे, एज उन करोड़ों के चक्कर में जो है डेविड डेविड वार्नर जो है एनपीएल जैसी लीग भी को जो है यहाँ पे खो बैठे। मतलब अगर आप देखो तो नेपाल प्रीमियर लीग में अगर डेविड वार्नर आके खेल लेते तो ऐसा नहीं कि नेपाल प्रीमियर लीग में जो है भाई बहुत छोटे प्लेयर खेल रहे हैं फिर ऐसा कुछ। आप देखो बड़े बड़े इंटरनेशनल प्लेयर्स खेल रहे हैं, इवन उनके खुद के कंट्री के बैन कटिंग जो है वो खेल रहे हैं, इंडिया का शिखर धवन खेल रहे हैं, ओवरऑल भाई बड़े बड़े प्लेयर्स खेल रहे हैं। लेकिन डेविड वार्नर जो है वो यहाँ पे एनपीएल नहीं खेले, उन्होंने इग्नोर कर दिया क्योंकि सिडनी थंडर को जो है वो अब कप्तानी करेंगे बीबीएल के अंदर एंड अभी वो कमेंट्री कर रहे हैं बीजीटी के अंदर, समझ रहे हो। तो उसको वेट था कि भाई आईपीएल ऑक्शन में मुझे कम से कम चार से पांच करोड़ रुपए मिल जाएंगे, लेकिन एक रुपया भी जो है डेविड वार्नर को आईपीएल ऑक्शन में नहीं मिला। और कहीं ना कहीं अभी एक बात क्लियर हो गई कि जो नेपाल के प्लेयर्स ने आईपीएल ऑक्शन में अपना नाम नहीं दिया था वो बहुत ही अच्छा किया था, क्योंकि आप देखो फॉरेन प्लेयर्स पे उतना ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया गया आईपीएल में जितना होम प्लेयर्स पे किया गया। अगर आप देखो तो होम प्लेयर्स भी जो है छः करोड़ सात करोड़ आठ करोड़ में जो है बिके, कोई कोई बारह तेरह करोड़ में बिके, फॉरेन प्लेयर्स पे उतना ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया गया। तो कहीं ना कहीं नेपाल के प्लेयर्स ने वो दिमाग से खेला, उनको पता था कि आईपीएल ऑक्शन में हम नाम देंगे तो शायद हो सकता है हमारा नाम ना आए, या फिर अगर मेरा नाम आए तो हम अनसोल्ड हो जाए, जैसे डेविड वार्नर हुआ। तो ये भाई बहुत अच्छा मूव जो है नेपाल के प्लेयर्स ने चला था। खैर इसको लेके एक अलग वीडियो बनाऊंगा पर्टिकुलरली, वो आप जरूर देख लेना। लेकिन डेविड वार्नर के लिए बुरा लगा, मतलब दिल्ली कैपिटल की फ्रेंचाइज जिसके लिए वो खेल चुके हैं उन्होंने भी जो है डेविड वार्नर को बैक नहीं किया। उससे पहले जो है अगर मैं आपको बताऊं तो सनराइजर हैदराबाद के लिए खेलते थे डेविड वार्नर, उन्होंने बैक नहीं किया। ओवरऑल डेविड वार्नर कहीं ना कहीं निराश होंगे कि यार आईपीएल जैसे बड़े आ, सुपर लीग में जो है उनका नाम आया लेकिन वो अनसोल्ड हो गए।
कोई भी फ्रेंचाइज ने इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया, एक फ्रेंचाइज तक ने जो है वो बिड नहीं किया डेविड वार्नर के ऊपर, जबकि उनका बेस प्राइस बहुत ज़्यादा कम था, दो करोड़ के आसपास था। कोई फ्रेंचाइज दो करोड़ देके ले सकती थी, लेकिन किसी ने नहीं लिया, किसी फ्रेंचाइज ने डेविड वार्नर को लेना नहीं समझा। हालांकि एनपीएल में डेविड वार्नर को अब यहाँ पे खेलना चाहिए, इस सीजन नहीं तो अगले सीजन से खेलना चाहिए, क्योंकि यार देखो ऐसा नहीं है कि नेपाल इंडिया बहुत दूर दूर है, पड़ोस वाले देश से जब आप नेपाल में आके खेलोगे, एनपीएल आके खेलोगे तो इंडियन फैंस भी देखेंगे और कहेंगे कि यार डेविड वार्नर वहाँ खेल रहे हैं, और आप प्रूव कर सकते हो क्योंकि वर्ल्ड क्लास बॉलर्स एनपीएल में भी आने वाले हैं, समझ रहे हो। तो ये डेविड वार्नर को भाई सीख लेनी चाहिए एंड डेविड वार्नर को जो है अगले साल से एनपीएल में खेलना चाहिए, क्योंकि आप ऐसे बैठे नहीं रह सकते हो, आपको अपनी स्किल्स जो है वो दिखाती रहनी पड़ेगी। खैर आईपीएल में देखो अब सब लोग नए प्लेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे थे, इसलिए डेविड वार्नर पे जो है इन्वेस्ट नहीं किया गया, क्योंकि सबको लग रहा था कि डेविड वार्नर से अच्छा जो है हम किसी नए प्लेयर्स पे जो है इन्वेस्ट कर देंगे। तो डेविड वार्नर के पास अब कोई ऑप्शन भी नहीं है, उसको हो सकता है अगले साल से एनपीएल खेलने के लिए यहाँ पे आना पड़े। और ऐसा नहीं है कि भाई एनपीएल की फ्रेंचाइज बहुत कम पैसे ऑफर करती है, अच्छे खासे पैसे जो है वो ऑफर करती है। अगर आप देखो पीएसएल, बीपीएल, इन सबसे तो अच्छा ही पैसा ऑफर करती है नेपाल प्रीमियर लीग की फ्रेंचाइज। तो अगले साल से डेविड वार्नर का आना मतलब ये हो सकता है आपके लिए तय है। बाकी इसको लेकर आपका जो कुछ कहना है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, आप क्या सोचते हो डेविड वार्नर को एनपीएल में खेलना चाहिए, आईपीएल में उनको पिक नहीं किया, इसके लेके इसको लेके आपका क्या सोचना है? क्योंकि मुझे बुरा लगा, मतलब डेविड वार्नर भाई अच्छा प्लेयर है, वो एक अच्छे खिलाड़ी है, उनकी एक लेगेसी रही है, ठीक है। एक टाइम हुआ करता था जब डेविड वार्नर के नाम से इंडियन फैंस जो है वो कहते थे कि यार डेविड वार्नर खेल रहा है मतलब ऑस्ट्रेलिया जो है मैच जीतेगी। तो ये डेविड वार्नर की लेगेसी थी और उसको इस तरीके से अनसोल्ड रहना ये कहीं ना कहीं भाई आ, सही नहीं लगा। बाकी इसको लेकर जो कुछ कहना आपका नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मैं ज्वाइन जाना चाहूँगा।